हरे कृष्णा, राधे राधे। भक्तों कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि कान्हा जी की कृपा से अच्छे ही होंगे। तो आज इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं करवा चौथ की। महिलाओं के लिए ये दिन बड़ा ही खास होता है। तो इस दिन सारी सुहागन महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र और अच्छे स्वास्थ्य के लिए, उन्नति तरक्की के लिए निर्जल व्रत करती हैं। और इस दिन महिलाएं सोलह श्रृंगार करती हैं, चंद्र देवता का पूजन होता है इस दिन और चौथ माता की पूजा होती है। लेकिन कई बार क्या होता है कि महिलाओं का पीरियड्स आ जाता है। अब वो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती हैं इस बात को लेके कि अब वो पूजा कैसे करेंगी, व्रत कैसे करेंगी, चंद्र देवता की पूजा कैसे होगी। तो आज इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पे चर्चा करने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और अच्छे से एक एक चीज़ समझ लीजिएगा, जिससे कि आपसे कोई भी गलती ना हो, ठीक है। तो जो भी सवाल करवा चौथ को लेके मुझसे पूछे गए हैं उन सभी सवालों का जवाब मैं आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो सबसे पहला सवाल ले लेते हैं जिसमें कि पूछा जाता है कि दीदी अगर नई शादी हुई है और पहले करवा चौथ पर ही अगर पीरियड हो जाए तो क्या हमें व्रत करना चाहिए? तो इसका जवाब है कि हाँ जी बिल्कुल आपको व्रत करना चाहिए। तो देखिए जो साप्ताहिक व्रत होते हैं ना वो हमें नहीं करने होते हैं पीरियड्स में, ठीक है। लेकिन जो बड़े व्रत होते हैं जो साल में एक बार आते हैं, और ये जो व्रत होता है ये अपने सुहाग के लिए होता है, ठीक है, अपने पति की लंबी उम्र के लिए होता है। तो ये व्रत आपको ज़रूर करना चाहिए और शास्त्रों में कहीं पर भी पीरियड्स में व्रत रखने की मनाही नहीं होती है, ठीक। अच्छा, इसके बाद लेते हैं अपना दूसरा प्रश्न जिसमें कि पूछा जाता है कि दीदी क्या सोलह श्रृंगार हम कर सकते हैं, क्या नए वस्त्र हम इस दिन पहन सकते हैं अगर हम पीरियड्स में हों तो? तो देखिए बिल्कुल आप सोलह श्रृंगार कर सकते हैं, आप पैरों में आलता लगा सकते हैं, मेहंदी लगा सकते हैं, खूब अच्छे से आप सजिए संवरिए, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। सोलह श्रृंगार की कहीं पर भी कोई मनाही नहीं होती है, ठीक है। तो आप नए वस्त्र भी पहन सकते हैं और जो भी श्रृंगार आप करना चाहते हैं वो भी आप कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि अगर आपका पीरियड्स आ जाए तो आपको करवा चौथ व्रत कैसे करना चाहिए, ठीक है। तो आप देखिए सुबह में जल्दी उठें अपने समय से, और अगर आपके यहाँ पर सरगी लेने का नियम है तो आप सरगी ले सकते हैं। जो भी चीज़ें आपके यहाँ खाई जाती हैं वो आप खा सकते हैं और लिक्विड चीज़ें आपको ज़्यादा से ज़्यादा लेनी चाहिए, ठीक है। इस तरह से आप अपने दिन की शुरुआत करें और व्रत आपको ज़रूर से करना है। व्रत का आप संकल्प ले लें स्नान आदि करने के बाद में। उसके बाद जो भी आपके घर के कार्य हैं वो आप कर लें। उसके बाद आप अपने सोलह श्रृंगार करें, जैसे भी आपको सजना है संवरना है। अगर आपको नए वस्त्र पहनने हैं तो आप नए वस्त्र पहनें, और अगर आपके यहाँ पर शादी का जोड़ा पहना जाता है तो आप फिर वो पहन के तैयार हों, हाथों में चूड़ियाँ पहने। सारा श्रृंगार आपको बहुत अच्छे से करना है, ठीक है।
उसके बाद में फ्रेंड्स, आपके घर में जो कोई भी सुहागन महिला हो, आपकी वो देवरानी हो सकती हैं, जेठानी हो सकती हैं, ननद हो सकती हैं या फिर कोई सखी सहेली हो सकती हैं, ठीक है, उनको आप जो है पूजा करने के लिए कहेंगी, वही अपने हाथ से चौकी लगाएं, माता की फ़ोटो रखें और जो कुछ भी देखिए भोग सामग्री है आप मार्केट से मंगवा लें, क्योंकि आपको अपने हाथ की बनी हुई किसी भी चीज़ का भोग नहीं लगाना है, ठीक है। लेकिन आप उनसे थोड़ी सी दूरी बना के वहीं पे बैठ जाएंगी और वहीं पर बैठ के आपको व्रत की कथा ज़रूर से सुननी है और मन ही मन चौथ माता से विनती करनी है मानसिक रूप से कि आज मैं पूजा नहीं कर सकती हूँ, लेकिन आप मुझ पर कृपा करें, मेरा सुहाग सदैव अटल बना रहे। इस तरह से आप उनसे मानसिक विनती करेंगी और जो महिला वहाँ पर बैठकर पूजा कर रही है ना, उनसे आपको टच नहीं करना है, यानी कि उनसे स्पर्श नहीं करना है। क्योंकि देखिए हम जब पीरियड्स में होते हैं ना तो अशुद्ध अवस्था में होते हैं। माना कि ये एक नेचुरल चीज़ है और ये हर महिला को होती है ये दिक्कत, लेकिन क्योंकि हमें पीरियड्स में पूजा नहीं करनी है तो न, हमें जो है जो दूसरी महिला जो वहाँ पर बैठी हैं उनसे भी छुलना नहीं चाहिए, ठीक है। नहीं तो देखिए दोष हमें ही लगेगा, क्योंकि वो इतनी शुद्ध और पवित्र अवस्था में पूजा कर रही हैं और हमारी वजह से उनकी जो शुद्ध अवस्था है वो खंडित हो जाएगी। तो हमें ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है, ठीक है। तो हमें उनसे दूरी बना के बैठना है और कथा सुननी है, हमें पूजा बिल्कुल भी नहीं करनी है, ठीक है। अच्छा, अब कई बार ऐसे प्रश्न भी आता है कि दीदी हमारे घर में तो कोई भी नहीं है ऐसी महिला जिससे कि हम पूजा करा सकें, हम तो अलग रहते हैं, मेरे साथ सिर्फ मेरे हस्बैंड और मैं ही रहती हूँ और जानने वाला भी कोई ऐसा नहीं रहता आसपास जिसे कि हम घर बुला के पूजा करा सकें, तो फिर हम ये व्रत पूजा कैसे करें? तो देखिए आप व्रत जैसे करा है वैसे ही करेंगी, ठीक है। लेकिन संध्या के समय आप अपने हस्बैंड से आप अपने हस्बैंड से चौकी लगवाएं, माता की पूजा करवाएं। देखिए हस्बैंड लोग बहुत अच्छे से तो नहीं कर पाएंगे, लेकिन वो जितना भी करेंगे उतने में आपका काम हो जाएगा, ठीक है। तो आप अपने हस्बैंड से पूजा करा सकती हैं। देखिए फ्रेंड्स, जो पति पत्नी होते हैं ना वो अलग नहीं होते हैं। और देखिए वैसे भी पत्नियों को तो पति की अर्धांगिनी कहा गया है, आधा अंग जिसे कहते हैं, ठीक है। तो आप दोनों में से कोई भी पूजा करे फल आप दोनों को ही प्राप्त होगा, ठीक है। तो आप ये पूजा अपने पति से भी करा सकती हैं और वहीं पर आपके पति जो हैं व्रत की कथा कहेंगे और आप उसे बैठ के श्रवण करेंगी, यानी कि कथा को सुनेंगी। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं कि हमें पीरियड्स में चंद्र देवता की पूजा कैसे करनी है, चंद्र देवता को अर्घ कैसे देना है। तो देखिए कई सारी जगहों पर इस बात को लेके ना कई सारे मत होते हैं। जैसे कि कुछ घरों में कहते हैं कि हमें पीरियड्स में चंद्रमा को अर्घ नहीं देना चाहिए क्योंकि चंद्र देवता भी है तो आखिर भगवान ही, और कुछ जगहों पर चंद्र देवता की पूजा कर ली जाती है, ठीक है। तो या तो ये नियम आप अपने घर में देख सकते हैं कि आपके बड़े आपसे क्या कह रहे हैं, तो जैसे भी वो कह रहे हैं या तो आप वैसे कर लें और नहीं तो अर्घ भी आप अपने पति से दिलवा सकती हैं। देखिए फ्रेंड्स, कई सारे घरों में हस्बैंड और वाइफ मिल करके करवा चौथ का व्रत करते हैं, करवा चौथ की पूजा करते हैं। तो फ्रेंड्स, जब पीरियड्स में कोई कार्य महिला नहीं कर सकती है तो उसके पति उस कार्य को कर सकते हैं। तो चंद्र देवता को अर्घ आप उनके हाथ से दिलवा दें। उसके बाद जिस तरह से आप छन्नी में चंद्र देवता को देखती हैं, फिर अपने पति की पूजा करती हैं, तो आप वैसे बिल्कुल कर सकती हैं, इसमें कोई भी मनाही नहीं होती है, ठीक है। देखिए वैसे तो देखिए सभी देवी देवता बड़े होते हैं, लेकिन हमारे पति से बड़ा देवता हमारे लिए कौन हो सकता है। इसलिए आप पूरे प्रसन्न मन से अपने पति का पूजन करें। आप अपने पति को तिलक करें, कुछ मीठा खिलाएं, उनके चरण स्पर्श करें, उनसे आशीर्वाद लें। तो इस तरह से पूजा करने से आप दोनों में तो प्रेम बढ़ेगा ही, साथ ही भगवान भी आपसे बहुत प्रसन्न होंगे और आपको सदा सौभाग्यवती रहने का वरदान भी मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप कर लीजिए अपने पति के साथ करवा चौथ का त्यौहार। व्रत आप ही को करना है निर्जल, ठीक है, पूजा आप उनसे करा सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। आज की जानकारी अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।